नमस्ते किसान भाइयों, ये जो आप फूल देख रहे हैं ये है peach plant पर आए हुए पीच के फ्रूट, जो कि हमने पिछले वीडियो में डिस्कशन किया था। हमने मैंने बताया था आपको कि इसमें बर्ड्स निकले हुए थे तब छोटे-छोटे इस तरह से, ठीक है। अभी इसमें फ्लावरिंग भी निकल चुकी है। अभी आज की डेट जो डेट है वो है 12 सितंबर और आज हमें अपने जो प्लांट्स है pear पीच के, सॉरी पीच के जो प्लांट है उनमें फ्लावरिंग अच्छे से हो गई है और फ्रूट भी अभी सेट होने वाला है। देख लीजिए यहाँ पर जो है तो पहले फ्रूट फूल निकला हुआ था, फूल में से अभी फ्रूट में कन्वर्ट हो रहा है और यहाँ पर जो है तो ये फ्रूट फ्लावरिंग अभी चल रही है। तो ऐसे लगभग छोटे-छोटे पौधों में ही देख, देख लीजिए ग्राफ्टेड पौधे हैं, इसमें हमने फ्लावरिंग चल रही है। अभी देखते हैं इसमें कितने फ्रूट सेट होते हैं, क्योंकि पौधा छोटा है, हम ज़्यादा तो फ्रूट नहीं ले पाएंगे, लेकिन एक, एक, एक या दो फ्रूट इसमें सेटिंग हो जाती है तो हम बाद में वो भी तोड़ देंगे, क्योंकि पौधे की जो है ग्रोथ बहुत ही कम है। इसीलिए आप देख सकते हैं कितने सुंदर जो है इसके फूल हमें दिख रहे हैं, जिस पे अभी थोड़ी देर पहले ही बारिश हुई है। आप देख सकते हैं कि ये इस तरह से होते हैं आड़ू के फूल। हम इसे हिंदी में कहते हैं आड़ू और इंग्लिश में कहते हैं इसे पीच। तो इसके हमने प्लांट लगवाए थे एक साल पहले, ये भी एक साल के जो प्लांट है ये, इनमें देख लीजिए प्लांट बहुत ही छोटा है किसान साथियों, देख सकते हैं आप। ये इसका देख लीजिए, ये इसकी हाइट है और ये ज़मीन तक देख लीजिए। तो नीचे से जो है फूल लगे हुए हैं, देख लीजिए। ये छोटी टहनी है प्लांट की, इसमें फूल लगे हैं। अभी यहाँ पर से जो है ये देख लीजिए, यहाँ से जो है अभी ये फूल और भी फूल निकलेंगे। तो इस तरह से इसके फूल होते हैं किसान साथियों। और आप भी अगर इसकी खेती करना चाहते हैं तो इसके भी प्लांट आपको हमारे पास मिल जाएंगे। आपको अभी बुकिंग करवानी पड़ेगी। इसके प्लांट जो है हम आपको दिसंबर में प्रोवाइड करेंगे, दिसंबर जनवरी में। और ये पीच की जो वैरायटी है शान पंजाब है, जो कि hotclaimet में अच्छे से फ्रूट दे देती है। ये देख सकते हैं आप, ये अभी यहाँ पर फ्रूट सेट हो जाएंगे। और यहाँ पर जो है तो ये कली निकल रही है।
इस तरह से हमारे छोटे छोटे पौधों में जो है पीच के फ्लावरिंग हो रही है। तो आपको भी अगर पीच की farming hotclaimet में करनी है तो आप व्हाट्सएप पर दिए गए, स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर व्हाट्सअप कर सकते हैं और आप अपने प्लांट की बुकिंग करवा सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे किसान साथियों तो वीडियो को लाइक शेयर अवश्य करें और मेरे चैनल पर आप अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले।
मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।